हेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि OC3 एरर जो अमारी आएंविटी की VFD या आएंविटी का जो इन्वटर आते हैं उसने पॉमली OC3 एरर देखते हैं तो आती है तो यह क्यों आती है और इसको हम केसे स्वाल करते हैं वह मैं आपको आज इस व पॉड़ो इन्वटर रहे उसमें जो करंट सेंसिंग वाला सेट्षन आता है वो हमारा मोटर कितना एंपिया ले रही उसको सेंस करता है और अगर वह जो हमारी वीडिया शोले निवटर में सेट करंट से ज्यादा करंट हमारी मोटर ले रही है तो यहां पर OC3 की एरर इंड कर कि व्यक्वन होारे वहाल हो जाएके लिए तो सबसे पहलें पैधना उसको रन करकरना है यहां बटन होसे को आपका बटन नोगेया लगा है उससे आपकी द्राइव को र frontline करना है और चेक अब भी motor को निकाल देने के बाद, Error indicate कर रहे ही आपकी vfd या नहीं कर रही है, अगर यहाँ पर error आ रहे है है, तो आपकी vfd, quality है है, आपकी vfd में hardware side कोई issue है, और इसको repair करानी पड़ेगे, ठीक है, और अगर यहाँ तो आपको नेक्स्ट पॉइंट पर जाना पड़ेगा एर्यट्रिक नहीं करी आपको दूसरा पॉइंट चेक करना पड़ी है कि check inverter और VFD and motor HP1 मदलब क्या है कि हमारी जो inverter और VFD यह उसकी नेम प्लेट पर होगी ठीक इस पर power and current कि तना लिखा है वो हमें check करके हमारी motor की नेम प्लेट से compare करना है ठीक इस पे जो power और current लिखा हो वो हमारी motor के इतना ही होना चाहिए या उस्से य시면 या सी ज्यादा मुद नहीं होना चाहिए संब्सक्राइब पॉइंट मथलुकि यहां पर जो कि नबूंतर रेटेट करना है और उसको कंपर्ड करना है है हमारी motor की नेंट से ठीक है similarly ये दूसरा parameter को भी चेक करना है p202 motor rated current और उसको compare करना है motor की नेंट पर कितना current लिखा है उससे ठीक है तो ये दो parameter में हमने जो डाली होगी वो motor की नेंट पर लिखिए उतनी होनी चाहिए या उससे ज्यादा होनी चाहिए ठीक है तो तीसरा point A हो गया चेक parameter तो fourth number चेक motor ohms मतलब क्या है कि हमें हमारी जो motor है उसका ohms चेक करना है मतलब क्या है कि उसका resistance winding का resistance पहले तो हमें face to face में चेक कर लेना है ठीक है यहाँ पर हमारे जो multimeter उसको ohms में रखना है ठीक है resistance मेजर करने के लिए और चेक करना है कि face to face सभी तीनों वाइंडिंग का resistance यह नहीं आ रहा है पहले हमें यह दू वायर में चेक करना है बाद में यह दू में चेक करेंगे और बाद में यह और है ठीक है तो step by step हमें face to face चेक करना है ठीक है सिमिलले हमें motor का ohms जो face to ground भी चेक करना है कि कहीं पर हमारा जो motor का वाइंडिंग है वो ग्राउन के साथ स्वाट तो ही होगा है तो उसको भी हमें चेक करना होगा ठीक है कि यहाँ पर दिखिए जो prob है हमें motor का जो एक वायर है उस पर लगाना है और चाहिए kilo ohms में होगे तो आप समझ जाना कि आपके motor है उसमें कोई issue है ठीक और यहाँ पर भी आपको face to face जो रेजिस्टन इंडिकेट कर रहा है वो सेम होना चाहिए ठीक वरना जो उसमें difference आएगा तो भी आप समझ जाना कि कोई winding में problem है and the last point is check motor cable मतलब क्या है कि हमारी जो VFD में से motor में जो cable जा रहा है उसको हमें check करना है कि यहाँ पर कोई cable में sorting तो नहीं है न या visual inspection से हमें check करना है कि यहाँ पर कोई breakage वगेला तो नहीं है na cable में और हम multimeter से check कैसे करते है कि red and yellow face के बीच में हमें resistance चेक करना है यह और बाद में yellow and blue के बीच में resistance चेक करना है बाद में red and blue के बीच में resistance चेक करना है अगर वो resistance किलों में आये या उससे की कम में आये तो आपका cable quality यह और आपको इसमें connection मोटर में connection भी check करने नहीं कि मोटर में कोई कनेक्शन तो नहीं है आपका केबल का तो वह भी आपको चेक करने ना एक तो यह हो गए फाइफ पॉइंट और मुझे लग रहा है कि आप ने अगर यह फाइफ पॉइंट चेक कर दी हो गए तो आपकी अनल सौल हो गई होगी अगर आपको इसमें कोई भी अभी भी डाउट ह तो मुझे जिसी कमेट में लिख सकते हो मैं उसका अंसर जरूर दोंगा और अगर आपको इस वीडियो थोड़ा भी हेल्प दो लगा तो इस वीडियो को लाइक और अगर आप मेरी चैनल को नए हो तो मेरी चैनल को सुश्काइब करना मत बुले तो थेंक्यू फ्रेंट्स ट्यूंथ कर वाच द को ऊड़ और हम इस वे कर बुले से कर दो से राए